Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं सूजी का ये tasty नाश्ता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए ले लिया है हमने एक कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे एक कटोरी पानी। और जिस कटोरी से हम पानी डाल रहे हैं उसी से एक कटोरी हम सूजी भी लेंगे। अब इसी पानी में हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक और इसी के साथ डालेंगे चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और साथ में डाल देंगे दो से तीन पिंच हींग और सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पानी में अच्छी तरह से उबाल आने देंगे। और यहाँ पर ऐड करेंगे सूजी। आप देख सकते हैं कि पानी कितना अच्छी तरह से उबल चुका है और जिस कटोरी से हमने पानी डाला था उसी कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी भर लिया है और इसमें डाल देते हैं। और अब सूजी को अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स करेंगे और थोड़ा बहुत पानी की यदि कमी लगेगी तो हम एक दो चम्मच ज़रूर पानी डालेंगे। तो इसको करते हैं अच्छी तरह से मिक्स। इसे अच्छी तरह से एक से दो मिनट तक हमें कुक करना है चलाते हुए। और यहाँ पर अभी हमें लग रहा है कि थोड़ा पानी हमें और ऐड करना है तो यहाँ पर डालेंगे दो चम्मच के करीब पानी और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो चम्मच तेल और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इसका जब हम डो बनाएँ तो हाथों में चिपके नहीं। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम हम करते हैं ऑफ। ये पूरी तरह से तैयार है अभी, तो इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर कढ़ाई में हमने डाल दिया है सरसों का तेल। तेल यहाँ पर हमने दो चम्मच के करीब यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा नहीं लिया है। अब यहीं पर डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा चटक चुका है तो यहीं पर डालेंगे हम प्याज। प्याज को अच्छी तरह से चलाते हुए हम भुनेंगे और इसी के साथ हम ऐड करेंगे यहाँ पर अदरक लहसुन का दरदरा सा कुटा हुआ पेस्ट। ये एक से डेढ़ चम्मच के करीब हमने ऐड किया है। अब यहाँ पर अदरक लहसुन के पेस्ट को भुनते हुए एक मिनट हो चुका है तो यहीं पर डालेंगे हम मटर। और मटर यहाँ पर 100 से 150 ग्राम के करीब होगा। आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पर मटर के क्वांटिटी को ऐड कर सकते हैं। अब अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम भुनेंगे। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए कवर करके ढक देते हैं। तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। अब यहाँ पर सूजी इतना ठंडा हो चुका है कि हम इसे हाथों की सहायता से छू सकते हैं और इसे इस तरह से मसलते हुए, जैसे आटा गूंदते हैं ना हम, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे गूंद करके मुलायम डो तैयार करना है। और हाँ फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को करने के लिए हमें इतना गर्म होना चाहिए सूजी का डो कि आप हाथ से टच कर सकें। बहुत ठंडा हमें नहीं करना है, अगर ठंडा हो जाएगा तो इसे गूँथने में दिक्कत आती है और मुलायम डो नहीं बन करके तैयार होगा। तो हमें हल्का गर्म रहे तभी हमें ये प्रोसेस करना है। और देखिए तैयार हो चुका है कुछ इस तरह से। अब हम देख लेते हैं मटर को, और यहाँ पर मटर भी लगभग कुक हो गया है। अब मटर को हम अच्छी तरह से चला लेते हैं और ये मटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पर ऐड करेंगे हम कुछ मसाले। तो यहाँ पर ले लिया है हमने चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, डालेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब यहाँ पर ऐड करेंगे चिली फ्लेक, और तीखा आप अपने अनुसार ऐड कर सकते हैं, चाहे तो यहाँ पर हरी मिर्च को भी ऐड कर सकते हैं। अब हम डाल देंगे उबले हुए आलू। यहाँ पर उबले हुए आलूओं की क्वांटिटी आप अपने अनुसार रख सकते हैं, चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, पर हमने ऐसे ही डाल दिया है। इसे बाद में हम मैश कर लेंगे मैशर की सहायता से। साथ ही ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं, तो सबसे आखिर में डालेंगे चाट मसाला एक चम्मच और इसे करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। और ये हो चुका है तो हम गैस का फ्लेम करते हैं ऑफ और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको अच्छी तरह से मैश कर लिया है मैशर की सहायता से, और डाल देंगे हरी धनिया और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा स्टफिंग बन करके रेडी हो चुका है। तो चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर सूजी का डो हमने जो तैयार किया था ना, उसका एक लोई बनाएंगे, गोल गोल, जैसे रोटियों के लिए लोइयाँ काटते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से। और अब इस तरह से कटोरी नुमा हम शेप देंगे और इसके अंदर स्टफिंग को भर करके इसके मुंह को बंद करके एक लोई का फिर से शेप बना लेंगे इस तरह से। और इसी तरह से हम सभी पेड़ों को बना करके तैयार कर लेंगे, यानी हमारी स्टफिंग इसी तरह से सब में भरी जाएगी और तैयार होगी। चाहे आप गोल शेप दे दीजिए या पेड़े का शेप दे दीजिए, ये हर तरह से tasty लगते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे पेड़े तैयार कर लिए हैं और अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने एक गिलास के करीब पानी डाल दिया है और रख लिया है एक स्टैंड। और इस स्टैंड के ऊपर हम रखेंगे एक जाली। जाली का मतलब आपके पास जो भी हो जाली वाला बर्तन वो रख लीजिए और उसमें ये जो हमने पेड़े तैयार किए हैं सूजी के वो रख देंगे और इसको हम 10 से 12 मिनट तक कवर करके कुक करेंगे। यहाँ पर 10 से 12 मिनट हो चुके हैं तो देख लेते हैं। और आप देख सकते हैं कि इसकी साइज़ थोड़ी सी फूल गई है, यानी थोड़ी बड़ी साइज़ में आ गई है और ये कुक हो चुके हैं। तो टाइम से 10 से 12 मिनट ही इसे हमें कुक करना है, तो इसको निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल। तेल आप कोई सा भी ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं या रिफाइंड। अब डाल देंगे यहाँ पर आधा चम्मच के करीब सरसों का दाना और साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच सफ़ेद वाली तिल।
अब यहीं पर डालेंगे हम आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक अच्छा कलर आएगा इससे। साथ में जाएगा आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब इन मसालों को थोड़ा सा हम भून लेंगे, जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा भुनना है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे सूजी के पेड़ों को, और जितने आ जाएं इसके अंदर उतना ही हमें डाल करके कुक करना है। और इस तरह से हम सभी सूजी के पेड़ों को डाल देते हैं। और ये नाश्ता बन करके ना बहुत ही गज़ब का तैयार होता है फ्रेंड्स, बहुत ही tasty, बहुत ही यमी लगता है। तो आप इसी तरह से ज़रूर बनाएं एक बार। और अब इसके ऊपरी साइड पे भी हम थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क देते हैं, इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। अब इसे दूसरी साइड हम पलट लेते हैं आफ्टर टू मिनट। तो इसको पलटने के बाद आप देख सकते हैं कि क्या गुड लुकिंग कलर आया है और ये खाने में उतना ही शानदार, उतना ही tasty है फ्रेंड्स। और इसको दूसरी साइड भी हम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से कुक करेंगे और फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखनी है। और इस बात का ध्यान ज़रूर रखें फ्रेंड्स कि इसे अच्छी तरह से हमें रोस्ट करना है, ऊपर नीचे दोनों तरफ अच्छी तरह से सेकना है ताकि इसका जो ऊपर का लेयर है वो थोड़ा सा क्रिस्पी टाइप हो जाए। अब यहाँ उलट पुलट करके हमने अच्छी तरह से इसको आगे पीछे के साइड सेक लिया है क्रिस्प होने तक। अब डाल देते हैं हरी धनिया और इसको अच्छी तरह से सेक लिया है हमने। थोड़ा सा धनिया का फ्लेवर भी इसके अंदर आ जाए और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छी तरह से सिक चुका है। तो ये हमारा बन करके रेडी हो गया है। इसी तरह से हम सारे सूजी के नाश्तों को बना करके तैयार कर लेंगे। और अब ये रेडी हो चुका है तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से बन करके हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है। एक बार मेरे कहने से आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें, कुछ इस तरह से बनाएं जैसे हमने बनाया है। और आपको एक तोड़ करके दिखाती हूँ ये कितना अच्छी तरह से अंदर से कुक हो चुका है, आप देख सकते हैं। और ये खाने में उतना ही शानदार है फ्रेंड्स, तो ज़रूर ट्राई करें एक बार। और यदि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.